नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Pabbly Hindi में। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है create ActiveCampaign contact for Facebook lead ads lead. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बहुत ही अमेजिंग ऑटोमेशन सीखेंगे फेसबुक और ActiveCampaign के बीच में कि जब भी Facebook lead ad फॉर्म से कोई न्यू लीड रिसीव्ड होगी तो हम ऑटोमेटिकली वो सेम लीड को एज अ कॉन्टैक्ट क्रिएट कर सकते हैं ActiveCampaign में। अब ये ऑटोमेशन आपके लिए कैसे यूजफुल हो सकता है तो एक एग्जाम्पल की मदद से समझते हैं। तो मान लीजिए मेरी कोई जिम है जिसको मैं प्रमोट करता हूँ फेसबुक पर और उसके लिए मैं लीड एड्स रन भी करता हूँ। अब मैं चाहता हूँ कि जब भी कोई न्यू लीड रिसीव्ड हो मेरे को फेसबुक लीड एड फॉर्म से, तो मैं ऑटोमेटिकली वो लीड को एज अ कॉन्टैक्ट क्रिएट करना चाहता हूँ ActiveCampaign ने, जिसकी मदद से मैं उस पर्टिकुलर लीड को अच्छे से मैनेज कर पाऊँ, मेरा लीड मैनेजमेंट जो प्रोसेस है उसको एनहेंस कर पाऊँ और वो जो लीड है उसको मैं एक लॉयल कस्टमर में कन्वर्ट कर पाऊँ। तो ये ऑटोमेशन आप पूरा बना सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, जो कि एक अमेजिंग ऑटोमेशन सॉफ्टवेयर है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, इसके लिए आपको कुछ इस तरीके का ऑटोमेशन बनाना है। अब Pabbly Connect में हम यूज करते हैं कॉन्सेप्ट, ट्रिगर और एक्शन का। तो ट्रिगर में आपको लेना है Facebook lead ads, action step में आपको लेना है ActiveCampaign और पूरा प्रोसेस इजीली हो जाएगा। और मजे की बात यह है इसमें कोई भी कोडिंग स्किल्स की जरूरत नहीं है, आप बहुत ही आसानी से पूरा ऑटोमेशन बना सकते हैं। तो क्या आप भी ये पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप सीखना चाहते हैं? तो इसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ मेरी स्क्रीन पे। तो दोस्तों स्वागत है आपका मेरी स्क्रीन पे। आपको वीडियो में लास्ट तक बने रहना है जिससे आपको पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप समझ में आ जाए। तो सबसे पहले आपको इधर पर फेसबुक का अकाउंट लॉगिन कर लेना आपके ब्राउज़र में और यहाँ पर आपको ActiveCampaign का अकाउंट भी लॉगिन कर लेना आपके ब्राउज़र में। तो दोस्तों हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, हमारा ऑब्जेक्टिव ये है कि जब भी हमको कोई न्यू लीड रिसीव्ड होती है फेसबुक लीड एड फॉर्म से, तो हम ऑटोमेटिकली वो सेम लीड को एज अ कॉन्टैक्ट क्रिएट करना चाहते हैं ActiveCampaign में। ओके, तो इधर पर मैं मेरे जिम को प्रमोट कर रहा हूँ फेसबुक पर इस पर्टिकुलर पेज की मदद से, जिसका नाम है गैलेक्सी फिटनेस जिम। ओके, और इधर पर मैंने एक लीड एड फॉर्म भी क्रिएट कर लिया जिसकी मदद से इधर पर हम एक लीड जनरेट करेंगे और उसकी डिटेल्स हम ऐड करेंगे as a contact ActiveCampaign में। ओके, तो चलिए सीखते हैं पूरा प्रोसेस बिना किसी देरी के। सीधे आपको ले चलता हूँ Pabbly Connect के लैंडिंग पेज पे। दोस्तों आप भी इस पेज पे आ सकते हैं, सिंपली आपके ब्राउजर में टाइप करके pabbly dot com slash connect. यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है साइन इन का ऑप्शन, दूसरा है sign up for free option. तो अगर आप एक न्यू यूजर है तो आपको सिंपली क्लिक करना है साइन अप फॉर फ्री वाली बटन पे और आप आपका अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं केवल दो मिनट में। दोस्तों आपको अकाउंट क्रिएशन पे हर महीने हंड्रेड फ्री टास्क भी मिलते हैं जिसकी मदद से आप ऐसे अमेजिंग ऑटोमेशन टेस्ट कर सकते हैं Pabbly Connect में। मैं एक एग्जिस्टिंग यूजर हूँ इसलिए मैं क्लिक करूँगा साइन इन पर। उसके बाद दोस्तों आपको जाना है Pabbly Connect वाले डायलॉग बॉक्स में, क्लिक करना है एक्सेस नाउ और आप आ जाएंगे Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे। यहाँ पर आपको राइट हैंड साइड पे एक बटन दिखेगा क्रिएट वर्कफ्लो का, इस पर आपको क्लिक करना है। तो एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है enter the name of the workflow. तो दोस्तों बेसिकली आपको इधर पर आपकी वर्कफ्लो को कोई नाम देना है और सिलेक्ट फोल्डर से आपको पर्टिकुलर फोल्डर सेलेक्ट कर लेना है जिस भी पर्टिकुलर फोल्डर में आप आपकी वर्कफ्लो को सेव करना चाहते हैं। अगर आप न्यू फोल्डर क्रिएट करना चाहते हैं तो आप क्रिएट अ न्यू फोल्डर वाली बटन पर क्लिक करके इधर से न्यू फोल्डर भी क्रिएट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा क्रिएट वर्कफ्लो पे और लेट्स से यहाँ पर मेरी वर्कफ्लो को नाम देना चाहता हूँ create ActiveCampaign contact for Facebook lead ads lead. तो दोस्तों यही हमारा ऑब्जेक्टिव है। आप आपके अकॉर्डिंग जो भी नाम रखना चाहते हैं आपकी वर्कफ्लो का वो आप इधर पर रख सकते हैं। उसके बाद सिलेक्ट फोल्डर से मैं पर्टिकुलर फोल्डर सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैं वर्क फ्लो ऑटोमेशन इंटीग्रेशन वाले फोल्डर में मेरी वर्क फ्लो को सेव करूँगा। क्लिक करेंगे क्रिएट वाली बटन पे और आप आ जाएंगे दोस्तों ये वाली स्क्रीन पे। यहाँ पर आपको दो इंपॉर्टेंट मॉड्यूल समझना है जो हमारे ऑटोमेशन में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इनका नाम है ट्रिगर और एक्शन। तो दोस्तों ट्रिगर बोलता है when this happens, जिसका मतलब होता है जब ऐसा हो। तो एक्शन बोलता है do this, तो ऐसा कर दो। तो बेसिकली ट्रिगर आपके ऑटोमेशन को स्टार्ट करता है, एक्शन में आप वो पर्टिकुलर एक्शन परफॉर्म करते हैं जो आप करवाना चाहते हैं आपकी ऑटोमेशन में। तो यहाँ पर आपको ट्रिगर एप्लीकेशन चूज़ करना है, इधर पर आपको एक्शन एप्लीकेशन चूज़ करना है। तो सबसे पहले हम ट्रिगर वाली स्टेप में काम करेंगे। तो यहाँ पर आपको ट्रिगर एप्लीकेशन चूज़ करना है। तो चूज़ ऐप में आपको इधर पर चूज़ करना है Facebook Lead Ads. ओके, तो यहाँ पर हम चूज़ करते हैं Facebook Lead Ads और ट्रिगर इवेंट आपको इधर पर चूज़ करना है न्यू लीड इंस्टेंट। फिर आपको इधर पर क्लिक करना है कनेक्ट वाली बटन पे। तो यहाँ पर एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है connect Facebook lead ads account. तो बेसिकली आपको इधर पर जो Facebook Lead Ads का अकाउंट है उसको Pabbly Connect के साथ कनेक्ट करना है। इधर पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है ऐड न्यू कनेक्शन का, दूसरा है सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन का। तो अगर आपने आपका कनेक्शन ऑलरेडी बिल्ड करके रखा है तो आप सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ जा सकते हैं। यहाँ पर आपको प्रीवियस सेव कनेक्शन शो होते हैं। और अगर आप इधर पर चाहते हैं ऐड न्यू कनेक्शन के साथ तो आपको इधर पर सिंपली क्लिक करना है connect with Facebook lead ads और आपका इधर पर ऑथराइजेशन सक्सेसफुल हो जाएगा। इसका मतलब ये है जो Facebook Lead Ads का अकाउंट है वो सक्सेसफुली Pabbly Connect के साथ हो जाएगा कनेक्ट। अब नीचे आप फीड देख सकते हैं पेज और लीड जनरेशन फॉर्म। तो इधर से आपको पर्टिकुलर पेज चूज करना है जिस पर आप आपके बिजनेस को प्रमोट कर रहे हैं और यहाँ से आपको लीड जनरेशन फॉर्म चूज करना है। तो इधर पर मेरा पेज चूज कर लेता हूँ जिसका नाम है गैलेक्सी फिटनेस जिम। इस पर्टिकुलर पेज पर मेरे जिम को प्रमोट कर रहा हूँ और यहाँ से मैं लीड जनरेशन फॉर्म चूज़ कर लेता हूँ। अब इधर पर आपको एक चीज़ समझना है कि अगर आप इधर पर चूज़ करते हैं ऑल लीड जेन फॉर्म, तो जिस भी पर्टिकुलर फॉर्म पे कोई भी लीड रिसीव्ड होगी उसका रेस्पॉन्स यहाँ पर कैप्चर हो जाएगा Pabbly Connect में। ओके, मतलब आपने जो भी फॉर्म्स क्रिएट करके रखे तो जिस भी पर्टिकुलर लीड फॉर्म पे लीड का रेस्पॉन्स रिसीव्ड होगा उसका रेस्पॉन्स इधर पर कैप्चर हो जाएगा Pabbly Connect में। तो यहाँ पर मैं इस पर्टिकुलर फॉर्म की मदद से एक टेस्ट लीड जनरेट करूंगा जिसका नाम है गैलेक्सी फिटनेस ब्रोशर फॉर्म। ठीक है, इस पर्टिकुलर फॉर्म में जब भी कोई न्यू लीड रिसीव्ड होगी उसका रेस्पॉन्स इधर पर कैप्चर होगा Pabbly Connect में। तो यहाँ पर हम क्लिक करते हैं सेव एंड टेस्ट रिक्वेस्ट वाली बटन पे। तो आप इधर पर देख सकते हैं शो रहा है वेटिंग फॉर वेबहुक रेस्पॉन्स, क्योंकि हमको एक टेस्ट सबमिशन करना है, एक टेस्ट लीड जनरेट करना है इस पर्टिकुलर लीड एड फॉर्म में जिसकी मदद से इधर पर हमको Pabbly Connect में रेस्पॉन्स रिसीव हो। तो इसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ लीड एड्स टेस्टिंग टूल पे। अब यहाँ पर मैं कोई लाइव एड रन नहीं कर रहा हूँ, इधर पर हम पूरा प्रोसेस टेस्ट मोड में कर रहे हैं, इसलिए इधर पर मैं लीड एड्स टेस्टिंग टूल का यूज़ कर रहा हूँ। तो आप कैसे यूज़ कर सकते हैं लीड एड्स टेस्टिंग टूल का, इसके लिए आपको मेटा फॉर डेवलपर्स में लॉग इन करना है। उसके बाद आपको इधर पर जाना है टूल्स वाले सेक्शन पे, फिर आपको इधर पर क्लिक करना है lead ads R T debug tool में और आप आ जाएंगे लीड एड्स टेस्टिंग टूल में। इधर पर आप आपका पेज चूज कर लेंगे। यहाँ पर मेरा पेज सेलेक्ट कर लेता हूँ गैलेक्सी फिटनेस जिम और यहाँ पर आपको फिर फॉर्म चूज करना है। ओके, फिर आपको इधर पर क्लिक करना है प्रीव्यू फॉर्म वाली बटन पे और आप इधर पर देख सकते हैं फॉर्म हमारी स्क्रीन पे खुल गए। अब इधर पर मैं एक टेस्ट लीड जनरेट करता हूँ इस पर्टिकुलर फॉर्म में डमी डिटेल्स फिल करके और उसका रेस्पॉन्स हमको इधर पर कैप्चर होगा Pabbly Connect में। तो यहाँ पर हम डमी डिटेल्स फिल कर देते हैं। लेट्स से फर्स्ट नेम इधर पर मैं दे देता हूँ डेमो, लास्ट नेम दे देते हैं for example user, email ID दे देते हैं demo nine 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 at the rate pabblytudes.com और इधर पर हम एक डमी फ़ोन नंबर दे देते हैं। ओके, कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं, सबमिट कर देते हैं और आप इधर पर देख सकते हैं thanks you are all set. तो बेसिकली इधर पर हमने एक टेस्ट लीड जनरेट करी है इस पर्टिकुलर लीड एड फॉर्म में। Pabbly Connect में वापस चलते हैं और जी हाँ दोस्तों, आप इधर पर देख सकते हैं हमको यहाँ पर एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिल गया। इधर पर फर्स्ट नेम शो रहा है डेमो, लास्ट नेम शो रहा है यूजर, ईमेल आईडी इधर पर शो रही है demo nine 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 at the rate Pabbly tuts dot com, dummy phone number यहाँ पर रिसीव हो गया, created date and time, ID, form ID और कुछ अदर फील्ड्स। तो बेसिकली हमने हमारे ऑटोमेशन की जो फर्स्ट स्टेप है वो यहाँ पर कंप्लीट कर ली है। हमने Facebook lead ad फॉर्म में एक टेस्ट लीड जनरेट करी, उसका रेस्पॉन्स हमने इधर पर कैप्चर कर लिया Pabbly Connect में। अब दोस्तों हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है कि हमको सेम लीड को एज अ कॉन्टैक्ट क्रिएट करना है ActiveCampaign में। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, एक्शन स्टेप में आएंगे, चूज ऐप में आपको इधर पर सर्च कर लेना है ActiveCampaign, ओके, और नीचे से आपको ActiveCampaign चूज कर लेना है। एक्शन इवेंट आप इधर पर चूज करेंगे क्रिएट अ कॉन्टैक्ट, सिंपली आपको इधर पर क्लिक करना है कनेक्ट वाली बटन पे। तो यहाँ पर एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है कनेक्ट ActiveCampaign अकाउंट। तो बेसिकली आपको इधर पर ActiveCampaign का अकाउंट कनेक्ट करना है Pabbly Connect के साथ। अगर आप इधर पर जाते हैं ऐड न्यू कनेक्शन के साथ तो आपको इधर पर डालना है एपीआई की और यूआरएल, और ये दोनों चीज़ें आपको कहाँ से मिलेगी तो नीचे इन्फॉर्मेशन गिवन है। और इधर पर हमको एक और इन्फॉर्मेशन गिवन है कि जो यूआरएल है हमारा, वो हमारा यूआरएल कुछ इस तरीके से होना चाहिए, हमको एच टी टी पी एस नहीं लेना है यूआरएल में। ओके, तो मैं आपको सीधे बता दूं कैसे आपको ये दोनों चीज़ें मिलेंगी। तो आपको क्या करना है, ActiveCampaign के अकाउंट पे आना है, इधर पर आपको जाना है लेफ्ट हैंड साइड पे सेटिंग्स पे, उसके बाद आपको इधर पर जाना है डेवलपर पे। ओके, तो यहाँ पर आपको आपके ActiveCampaign अकाउंट का यूआरएल और एपीआई की मिल जाएगी। तो सबसे पहले हम एपीआई की को यहाँ से कर लेते हैं कॉपी। सिंपली यहाँ पर हम एपीआई की में इसको कर देते हैं पेस्ट, और यहाँ पर हमको फिर यूआरएल डालना है तो यूआरएल भी हम इधर से कॉपी कर लेते हैं, सिंपली यहाँ पर कर देते हैं पेस्ट। और इधर पर हमको एच टी टी पी एस नहीं डालना है तो इसको हम इधर से हटा देते हैं। सिंपली यहाँ पर हम क्लिक करते हैं सेव वाली बटन पे, और आप इधर पर देख सकते हैं हमारा जो ActiveCampaign का अकाउंट है वो सक्सेसफुली Pabbly Connect के साथ हो गया कनेक्ट। अब नीचे आप फील्ड देख सकते हैं email, first name, last name और फोन। तो हमको इधर पर डिटेल्स फिल करना है लीड की। इधर पर आपको डिटेल्स मैनुअली टाइप नहीं करना है, यहाँ पर आपको मैपिंग का इस्तेमाल करना है जो कि एक इंपॉर्टेंट स्टेप है। तो डेटा मैप आप कैसे करेंगे ये आप देख सकते हैं, प्रीवियस स्टेप का रेस्पॉन्स यहाँ पे शो रहा है, तो इधर से आपको सिंपली डेटा मैप करना है। यहाँ पर हमको ईमेल आईडी मैप करना है, हमने ईमेल आईडी मैप कर दी। इसी तरह हम इधर पर फर्स्ट नेम मैप कर देते हैं जो कि है डेमो, लास्ट नेम मैप कर देते हैं जो कि है यूज़र। इधर पर हम फ़ोन नंबर मैप कर देते हैं, डमी फ़ोन नंबर इधर पर मैप कर दिया। तो ये जो स्टेप मैंने परफॉर्म करी, मतलब प्रीवियस स्टेप से डेटा मैप करा, इसको बोलते हैं मैपिंग। इसकी मदद से ही आप हमेशा डायनेमिक रेस्पॉन्स जनरेट कर सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जब भी आपका वर्कफ्लो रन होगा और जो भी न्यू रेस्पॉन्स आपको रिसीव होगा प्रीवियस स्टेप में, वो रेस्पॉन्स ऑटोमेटिकली इधर पर जाएगा, रेस्पॉन्स चेंज हो जाएगा क्योंकि हम डेटा मैप कर रहे हैं। कोई भी चीज़ आप इधर पर मैनुअली टाइप करेंगे वो हमेशा स्टैटिक रहेगा, वो चेंज नहीं होगा। इस चीज़ का आपको इधर पर ध्यान रखना है। तो कुछ इस तरीके से आपको इधर पर डेटा मैप करना है। सिंपली यहाँ पर आपको फिर क्लिक करना है save and send test request वाली बटन पे।
और जी हाँ दोस्तों, आप इधर पर देख सकते हैं हमको यहाँ पर एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिल गया है। इधर पर आप देख सकते हैं कॉन्टैक्ट ईमेल शो रहा है, phone number, first name, last name, contact created date यहाँ पर शो रहा है और कुछ अदर फील्ड्स। तो बेसिकली हमने हमारे ऑटोमेशन को यहाँ पर कंप्लीट कर लिया क्योंकि हमको एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिल गया है। तो आइए चेक करते हैं ActiveCampaign में और इधर पर मैं करता हूँ रिफ्रेश। और जी हाँ दोस्तों, आप इधर पर देख सकते हैं एक न्यू कॉन्टैक्ट यहाँ पर क्रिएट हो गया, फुल नेम शो रहा है, डेमो यूजर, ईमेल आईडी इधर पर शो रही है, phone number, date created, date and time भी यहाँ पर शो रहा है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप Facebook lead ad form से जनरेट हुई लीड को एज अ कॉन्टैक्ट क्रिएट कर सकते हैं ActiveCampaign में बहुत ही ईजिली। तो आइए समराइज करता हूँ कि इस पूरे ऑटोमेशन में हमने क्या करा है। तो इस ऑटोमेशन में ट्रिगर में हमने लिया Facebook lead ads, trigger event हमने लिया new lead instant, action step में हमने लिया ActiveCampaign, एक्शन इवेंट हमने लिया क्रिएट अ कॉन्टैक्ट, जिसकी मदद से हमने कॉन्टैक्ट क्रिएट कर लिया ActiveCampaign में। दोस्तों इधर पर लिखा है इंस्टेंट, मतलब पूरा प्रोसेस इंस्टेंटली वर्क करने वाला है, मतलब आपको ये ऑटोमेशन एक बार बनाना है, उसके बाद ऑटोमेटिकली तुरंत ही अपना काम करेगा। तो चलिए एक बार इसको रियल टाइम में टेस्ट करते हैं हमारे पूरे ऑटोमेशन को। तो मैं आपको ले चलता हूँ लीड एड्स टेस्टिंग टूल पे फिर से। इधर पर मैं फिर से एक टेस्ट लीड जनरेट करता हूँ, डिलीट लीड करते हैं पहले, और फिर से एक टेस्ट लीड जनरेट करता हूँ इस पर्टिकुलर लीड एड फॉर्म में, देखते हैं ऑटोमेटिकली कॉन्टैक्ट यहाँ पर क्रिएट होता है नहीं। ओके, तो इधर पर मैं प्रीव्यू फॉर्म पे क्लिक करता हूँ। ओके, तो आप इधर पर देख सकते हैं फॉर्म हमारी स्क्रीन पे खुल गया है। अब इधर पर मैं डमी डिटेल्स फिल कर देता हूँ फिर से। फर्स्ट नेम दे देते हैं for example John, last name दे देते हैं यूज़र, ईमेल आईडी दे देते हैं फॉर एग्जांपल user four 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 at the rate Pabbly tours dot com, और यहाँ पर हम एक डमी फ़ोन नंबर ऐड कर देते हैं। ओके, कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं, सबमिट कर देते हैं और आप इधर पर देख सकते हैं thanks you are all set. तो बेसिकली इधर पर हमने फिर से एक टेस्ट लीड जनरेट करी है, रियल टाइम में टेस्ट कर रहे हैं। सीधे आपको ले चलता हूँ ActiveCampaign में और इधर पर हम करते हैं रिफ्रेश। और जी हाँ दोस्तों, आप इधर पर देख सकते हैं एक न्यू कॉन्टैक्ट यहाँ पर क्रिएट हो गया है जिसका नाम है जॉन यूज़र, ईमेल आईडी इधर पर शो रही है, फ़ोन नंबर इधर पर शो रहा है, date created, date and time भी यहाँ पर शो रहा है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप ये पूरा प्रोसेस ऑटोमेट कर सकते हैं। कुछ इस तरीके से जब भी कोई न्यू लीड रिसीव्ड होगी फेसबुक लीड एड फॉर्म से, तो आप ऑटोमेटिकली वो लीड को एज अ कॉन्टैक्ट क्रिएट कर सकते हैं ActiveCampaign में। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से ऑटोमेशन वर्क करने वाला है। अगर आप भी इस पूरे ऑटोमेशन पे काम करना चाहते हैं या इस ऑटोमेशन को टेस्ट करना चाहते हैं तो इस वर्कफ्लो की जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगा। तो आप बड़े ही आसानी से सेम वर्कफ्लो को क्लोन करके उस पर काम कर सकते हैं। और अगर दोस्तों आपको इस वर्कफ्लो में कोई भी डाउट हो तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thank you. यही नहीं दोस्तों, आप और भी अमेजिंग ऑटोमेशन बना सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, और आप हमको मेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पे। अगर आपको कोई क्यूरी है तो आप हमको मेल कर सकते हैं forum at the rate Pabbly dot com पे। और अगर आपको प्राइसिंग रिलेटेड कोई इशू है तो आप हमको रीच आउट कर सकते हैं इस पर्टिकुलर लिंक पे। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।